तो dosto aaj ke is video me ham बात करेंगे 2021 की मच अवेटेड फिल्मों के बॉक्स ऑफिस प्रेडिक्शन के बारे में, जिसमें है स्टाइलिश स्टार Allu Arjun की पैन इंडिया फिल्म Pushpa, वही सुपरस्टार Akshay Kumar की Sooryavanshi और रॉकिंग स्टार Yash की KGF CHAPTER 2। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि 2021 में जब थिएटर पूरी तरह से खुल जाएंगे और ये फिल्में बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होगी तो इन फिल्मों की कमाई क्या हो सकती है। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें स्टाइलिश स्टार Allu Arjun के अपकमिंग फिल्म Pushpa के बारे में, तो दोस्तों Pushpa एक एक्शन थ्रिलर फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे Sukumar और इस फिल्म में स्टाइलिश स्टार Allu Arjun के साथ हमें देखने को मिलेगी Rashmika Mandanna. अब दोस्तों जब से ही अनाउंसमेंट हुआ था कि Pushpa film pan India release होगी, यानी कि इस फिल्म को तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नाड़ा के अलावा hindi Dubbed में भी रिलीज किया जाएगा, तब से ही जितने भी Allu Arjun के नॉर्थ इंडियन फैंस हैं, जो कि अब तक Allu Arjun की फिल्में hindi Dubbed में सिर्फ यूट्यूब या टीवी पर देखते आए थे, वो सभी फैंस के बीच में काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट है कि चलो फाइनली कई सालों बाद Allu Arjun को हम बड़े पर्दे पर देख पाएंगे। और अभी तक Allu Arjun की फिल्म Pushpa को लेकर कोई भी अपडेट आती है तो जो नॉर्थ इंडियन फैंस का रिएक्शन है वो काफ़ी बढ़िया है, क्योंकि ज़्यादातर Pushpa फिल्म की जितने भी अपडेट आई है मैंने अपने चैनल पर हिंदी में बताई है और आप सभी ने काफ़ी ज़्यादा प्यार दिया है उन वीडियोस को। तो जिस बात से हमें पता चलता है कि Pushpa फिल्म का जो बज़ है वो नॉर्थ इंडिया में कितना ज़्यादा है। हालांकि तेलुगु स्टेट में तो Pushpa फिल्म को लेकर काफ़ी ज़्यादा लोग एक्साइटेड है, लेकिन नॉर्थ इंडिया में भी Pushpa फिल्म के लिए लोगों के बीच में जो एक्साइटमेंट है वो बिल्कुल कम नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर Pushpa फिल्म एक अच्छी मूवी बन के तैयार होती है, साथ ही साथ Allu Arjun अगर Pushpa फिल्म का जो प्रमोशन है वो नॉर्थ इंडिया यानी कि हिंदी दर्शकों के बीच में अच्छे तरीके से करते हैं, तो ये कहना गलत नहीं होगा कि Pushpa फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिंदी वर्जन में ही कम से कम 100 करोड़ या 120 करोड़ तक की कमाई मिनिमम कर जाएगी। अगर ज़्यादा ही फिल्म लोगों को पसंद आई तो हो सकता है कि फिल्म 200 करोड़ भी कमा ले, लेकिन अभी हम मिनिमम 100 करोड़ मान के चलते हैं। वही दोस्तों Pushpa फिल्म की जो तेलुगु वर्जन की कमाई है वो Allu Arjun के स्टारडम के हिसाब से तेलुगु वर्जन में कम से कम 200 करोड़ रुपए हो सकती है। साथ ही साथ दोस्तों फिल्म तमिल, मलयालम और कन्नाड़ा तीन और भाषाओं में रिलीज होगी, तो इन तीनों भाषाओं में भी अगर Pushpa फिल्म मिनिमम 50 करोड़ भी कमा लेती है तो फिल्म का जो ऑल इंडिया नेट कलेक्शन है सभी भाषाओं में यानी कि हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नाड़ा, ये सभी भाषाओं का कलेक्शन मिनिमम 350 करोड़ रुपए तक जा सकता है। इससे ऊपर भी हो सकता है, लेकिन मिनिमम 350 करोड़ तो समझिए अगर फिल्म अच्छी हुई तो। वही अब अगर बात करें बॉलीवुड के सबसे बड़े सुपरस्टार यानी कि हमारे खिलाड़ी भैया Akshay Kumar के मच अवेटेड फिल्म Sooryavanshi के बारे में, तो दोस्तों इस वक्त बॉलीवुड में अगर कोई फिल्म ऐसी है जिसका सबको इंतज़ार है तो वो है Sooryavanshi. और आखिर इस फिल्म का इंतज़ार लोगों को क्यों ना हो, क्योंकि इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं Rohit Shetty, जो कि मास मसाला फिल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं। और Rohit Shetty की जो ऑडियंस है, फैमिली ऑडियंस, वो जब भी Rohit Shetty की कोई फिल्म रिलीज होती है तो सिनेमा घर में ज़रूर देखने जाती है। लेकिन दोस्तों यहाँ Sooryavanshi में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से इस फिल्म को देखने के लिए सिनेमा घरों के बाहर लंबी लंबी लाइनें लग जाएंगी। जैसे कि इस फिल्म में Akshay kumar और Katrina Kaif की ब्लॉकबस्टर जोड़ी की वापसी होना। हम सब जानते हैं कि Katrina Kaif और Akshay kumar ने साथ में कितनी बड़ी बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्में बनाई है, तो अब Sooryavanshi में इन दोनों की जोड़ी की वापसी होना ही इस फिल्म को ब्लॉकबस्टर बना देने की गारंटी मान सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इस फिल्म में Ajay devgan यानी कि सिंघम और Ranveer Singh यानी सिम्बा का कैमियो भी है। और हम सब जानते हैं कि नाइन्टीज़ के जितने भी बच्चे हैं उनके ज़्यादातर फेवरेट एक्शन हीरो कौन है? Akshay kumar और Ajay devgan. अब Sooryavanshi में Akshay kumar और Ajay devgan दोनों एक्शन सुपरस्टार एक साथ आ रहे हैं, तो क्यों ना इस फिल्म को नाइन्टीज़ के जितने भी बच्चे हैं वो देखने जरूर जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे अगर Sooryavanshi फिल्म का जिस तरह का ट्रेलर था और Sooryavanshi फिल्म के जितने भी अभी तक पोस्टर आए उन्हें देखकर तो यही लगता है कि फिल्म धमाकेदार होगी। तो अगर सच में Sooryavanshi फिल्म सिंघम और सिम्बा जैसी एक धमाकेदार फिल्म बनाई होगी Rohit Shetty ने, तो यकीन मानिए दोस्तों इस फिल्म का जो Box Office Collection है वो मिनिमम 250 से 300 करोड़ रुपए तक जा सकता है। बस ये है कि जब तक कोरोना वायरस की वैक्सीन आ जाना चाहिए और सिनेमा घरों में पब्लिक वापस पहले की तरह जाना चाहिए, तो फिर Sooryavanshi फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर 250 से 300 करोड़ की कमाई करने से कोई नहीं रोक सकता। वही दोस्तों अब अगर बात करें KGF CHAPTER 2 के बारे में, तो दोस्तों KGF CHAPTER 2 एक ऐसी फिल्म है जिस फिल्म को देखने के लिए पूरा हिंदुस्तान बेताब है। क्योंकि दोस्तों जब 2018 में KGF Chapter 1 आई थी, उस फिल्म ने ऐसा जादू चलाया कि KGF Chapter 1 को भले ही हिंदी वर्जन में कम स्क्रीन में रिलीज किया गया था, फिर भी वो फिल्म हिंदी वर्जन में ब्लॉकबस्टर साबित रही थी। लेकिन दोस्तों आप KGF Chapter 2 Hindi version में इतनी ज़्यादा स्क्रीन में रिलीज होने वाली है कि इस फिल्म के जो कमाई है वो KGF Chapter 1 के मुकाबले कई गुना बढ़ जाने वाली है। साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म में sanjay dutt की भी एंट्री हो चुकी है, जिसके चलते KGF Chapter 2 के कलेक्शन हिंदी वर्जन में भी दमदार आएंगे। वही रॉकिंग स्टार Yash की वजह से इस फिल्म के कलेक्शन कन्नाड़ा वर्जन में भी धमाकेदार रहेंगे। साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म को जितनी भी साउथ इंडियन लैंग्वेज है जैसे कि तमिल, मलयालम और तेलुगु, इन भाषाओं में भी बढ़िया कलेक्शन मिलेगा। तो दोस्तों आप KGF Chapter 2 का जिस तरह का बज़ है उसे देखते हुए ये कहना गलत नहीं होगा कि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर करने वाली है धमाकेदार कमाई। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें KGF Chapter 2 के बॉक्स ऑफिस प्रेडिक्शन के बारे में, तो दोस्तों अगर ये फिल्म KGF Chapter 1 की ही तरह दमदार हुई तो ये KGF Chapter 2 Hindi version में ही मिनिमम 200 करोड़ की कमाई कर सकती है। वहीं इस फिल्म का कन्नाड़ा वर्जन का कलेक्शन 200 करोड़ से ज़्यादा रहेगा।
यानी कि KGF CHAPTER 2 सिर्फ हिंदी और कन्नाड़ा में ही 400 करोड़ तक की कमाई कर सकती है। लेकिन बात की जाए बाकी भाषाओं की, जैसे कि तमिल, तेलुगु और मलयालम की, तो इन तीन भाषाओं में भी फिल्म का कलेक्शन अच्छे रिव्यूज़ के चलते 100 करोड़ तक जा सकता है। यानी कि दोस्तों KGF CHAPTER 2 अगर दमदार फिल्म हुई, जी हाँ दोस्तों एक बात नोट करिएगा, अगर फिल्म अच्छी हुई तो ये फिल्म ऑल इंडिया में मिनिमम 500 करोड़ की कमाई बड़ी आसानी से कर सकती है। हालांकि दोस्तों आपको बता दूं कि हो सकता है कि फिल्म का कलेक्शन 500 करोड़ से और भी कहीं ज़्यादा हो सकता है, लेकिन यहाँ पे मान के चलिए कि अगर फिल्म एवरेज या बढ़िया बन गई तो 500 करोड़ तो कहीं नहीं गए। तो ये था मेरा प्रेडिक्शन Sooryavanshi, Pushpa और KGF CHAPTER 2 को लेकर। वैसे आपको क्या लगता है इन तीनों फिल्मों में बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई कौन सी फिल्म करेगी? हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे इस चैनल AKB media को सब्सक्राइब करना ना भूलें।